जय सिया राम दोस्तों तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे मूलांक नंबर फाइव के बारे में। तो हम देखेंगे कि 2025 क्या क्या लेकर के आने वाला है नंबर फाइव के लिए। तो ज़्यादा देर नहीं करते हैं, कर लेते हैं टॉपिक को स्टार्ट। तो दोस्तों, यदि आप किसी भी महीने की पाँच तारीख को, चौदह तारीख को या तेईस तारीख को आपका जन्म हुआ है तो आपका जो मूलांक नंबर बनता है वो बनता है नंबर पाँच। मूलांक नंबर जो पाँच होता है, ये one of the most powerful number कहा जाता है न्यूमरोलॉजी के अंदर। और यह जो नंबर होता है, ये बुध ग्रह से रूल होता है, यानी कि मर्क्यूरी से इसे रूल किया जाता है। तो हम सभी जानते हैं जो बुध ग्रह है, वो काफ़ी ज़्यादा फास्टेस्ट मूविंग प्लानिट कहा जाता है। क्योंकि मर्क्यूरी है तो काफ़ी ज़्यादा intelligent भी होते हैं, बहुत तेज़ दिमाग होता है इनका, बहुत जल्दी कैलकुलेशन कर लेते हैं, काफ़ी अच्छी प्लानिंग भी कर लेते हैं, तो काफ़ी तेज़ इनकी जो है बुद्धिमत्ता मानी जाती है। मूलांक नंबर जो पाँच के लोग होते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट स्पोकिंग भी होते हैं, काफ़ी अच्छे तरीके से ये बात करते हैं, इनके पास में एक कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत ही अच्छे लेवल की होती है। मूलांक नंबर जो पाँच है, ये अंक जो है बुध ग्रह से संबंधित माना जाता है। तो ऐसे लोगों में तर्क शक्ति बहुत अच्छी होती है, काफ़ी ज़्यादा चतुराई भी होती है इनके अंदर, यानी कि बहुत ही स्मार्टनेस भी होती है और हाजिर जवाबी भी बहुत ही अच्छी इनके पास पाई जाती है। मूलांक पाँच वाले जो व्यक्ति होते हैं, आमतौर पर ये काफ़ी हंसमुख स्वभाव के होते हैं, मिलनसार होते हैं और काफ़ी व्यवस्थित तरीके से काम करने जो है पसंद भी करते हैं। मूलांक नंबर पाँच वालों के लिए यह जो साल है 2025 का, ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा भी हो सकता है, काफ़ी ज़्यादा डाइसी सा भी हो सकता है, या फिर ये कहें कि आपके लिए जो ये साल है 2025 का, ये मीडियम भी जा सकता है। ऐसा इसलिए कहा जा रहा है कि जो नंबर पाँच होते हैं, इनका जो पोटेंशियल होता है ये काफ़ी अच्छा होता है, ये दिमाग से बहुत तेज होते हैं। मूलांक नंबर पाँच के व्यक्ति जो भी ठान लेते हैं करने की, वो उसको ज़रूर से पूरा कर पाते हैं। लेकिन इनमें बहुत बड़ी एक कमी भी पाई जाती है, काफ़ी ज़्यादा आलसी भी होते हैं। तो यदि इस साल आप अपने आलस को दूर करके एक काम पर फोकस करेंगे तो आपको ज़रूर से बहुत अच्छे लेवल की सफलता आप प्राप्त कर सकते हैं। इस साल अगर मूलांक नंबर पाँच वालों के लिए कहा जाए तो ये कह सकते हैं कि कुछ भी बहुत अच्छा हो सकता है, कुछ भी बहुत आपके लिए ख़राब भी हो सकता है, या कुछ बहुत बहुत अच्छा हो सकता है या बहुत बहुत ख़राब भी हो सकता है। ये कम्प्लीटली डिपेंड करेगा आपके वर्किंग बिहेवियर पर। मूलांक नंबर पाँच के जो लोग होते हैं, इनका दिमाग इतना तेज़ होता है कि कुछ ना कुछ ज़रूर से कैलकुलेट अपने माइंड में करते ही रहते हैं। ये एक काम पर कभी भी फोकस नहीं हो पाते हैं, इनको मल्टीपल काम करना पसंद होता है और ये कहीं पर भी एक जगह पर भी जो है स्थिरता से नहीं रह पाते हैं। यही इनकी बहुत बड़ी कमी होती है। तो इस साल जो है फिर फोकस का साल रहने वाला है। तो यदि आप किसी भी एक स्किल पर फोकस करेंगे तो आपको बहुत बड़ी सफलता मिलने के योग बन रहे हैं। नंबर पाँच वालों के लिए ये भी कहा जाएगा दो पच्चीस में कि इनकी जो ईटिंग हैबिट्स होती हैं, वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब मानी जाती हैं, ये उस पर कंट्रोल बिल्कुल भी नहीं कर पाते हैं। तो काफ़ी मामलों में आप देखेंगे कि इस साल जिन लोगों ने भी अपनी हेल्थ पे ध्यान नहीं दिया है तो ऐसे लोगों पर जो है पेट से जुड़ी समस्याएँ इनको हो सकती हैं और इनको आलस भी बहुत ज़्यादा इस साल आ सकता है, जिसको आपको बहुत ज़्यादा जो है दूर करना है खुद से, अगर आप चाहते हैं कि इस साल आपको सफलताएँ मिलें। मूलांक नंबर पाँच वालों के लिए एक बात और सलाह दी जाएगी कि ये ना इनका जो दिमाग होता है वो काफ़ी ज़्यादा स्पीड से वर्क करता है, क्योंकि जो बुध है वो सारी जो प्लैनेट्स हैं हमारे उन सब में सबसे ज़्यादा तेज़ी से जो है घूमता है। तो मूलांक नंबर पाँच के जो लोग होते हैं इनका भी दिमाग काफ़ी ज़्यादा तेज़ चलता है, लेकिन इस साल जो आपको 2025 में है आपको जल्दबाजी से बचना चाहिए। कोई भी डिसीज़न आप लेने जा रहे हैं तो पहले थोड़ा रुकिए, सोचिए, फिर उसके बारे में जो है आप डिसीज़न लीजिए। जल्दबाजी में आप कोई भी डिसीज़न इस साल में ना लें। इस साल को जो है मंगल का साल भी कहा जा रहा है, यानी कि नंबर नाइन का ये साल कहलाने वाला है 2025। तो यो है आपका नंबर जो फाइव है और नाइन का जो कॉम्बिनेशन बनता है ये काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन होता है प्रॉपर्टी पर्पस के लिए। तो जो लोग भी प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं या मकान खरीदना चाहते हैं उनके लिए ये साल बहुत ही अच्छा जाने वाला है। बुध और मंगल का जो है जो कॉम्बिनेशन बनता है ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा माना जाता है, क्योंकि बुध की एनर्जीज और मंगल की एनर्जी काफ़ी अच्छे तरीके से जो है वर्क करती हैं। तो इस साल आपको यदि एक चीज़ पर अगर फोकस हो गए तो आप समझ लीजिए जो भी आप ठानेंगे वो आप हासिल कर सकते हैं। या चाहे आप नया बिजनेस शुरू करना चाहते हो, चाहे आप नई जॉब में जाना चाहते हो, जो भी आप करना चाहते हैं वो आप ज़रूर से पालेंगे यदि आप अपने आलस को दूर कर सकें और यदि आप एक ही स्किल पर फोकस कर सकते हैं तभी। यह जो साल है मूलांक पाँच वालों के लिए कई क्षेत्रों में आपको अच्छी सफलता दिला करके जाएगा, लेकिन इस दौरान आपको क्रोध और जल्दबाजी से बचना है, ये बहुत ही ज़्यादा आपके लिए ज़रूरी होता है। शांत और संयमित चित्त से लिए गए निर्णय यानी कि जो डिसीजंस हैं आपको बहुत ही शांत तरीके से लेना है। इस साल आपको नियमित रूप से गणपति अथर्व शीर्ष का पाठ जरूर से करना है। प्रत्येक मंगलवार सुंदरकांड का भी पाठ आप कीजिए, आपको बहुत ही ज़्यादा लाभकारी सिद्ध होगा। मूलांक पाँच वालों के लिए जो नया साल है 2025 का, ये आर्थिक सफलता भी लेकर के आएगा। करियर में काफ़ी सफलताएं देखने को मिलेंगी। नौकरी में यदि आप प्रमोशन के लिए रुका हुआ है तो आपको प्रमोशन भी मिल सकता है। रिश्तों में भी स्थिरता आएगी। बुध ग्रह की ऊर्जा आपको सफलता ही सफलता दिलाने के लिए आई है। मूलांक पाँच वालों के लिए 2025 में कुछ उपाय आप कर सकते हैं बुधवार के दिन। इसके लिए आप बुधवार के दिन भगवान गणेश की पूजा कर सकते हैं, आप माता दुर्गा की पूजा कर सकते हैं, दुर्गा चालीसा का पाठ जरूर से कीजिए। बुधवार को हरी वस्तुओं में हरे वस्त्र, हरी मूंग का दान आप कीजिए, ये बहुत ही अच्छा माना जाता है। और इस साल आपको जो है जो भी कार्य करना हो, जिस भी कार्य की आप शुरुआत करना चाहते हो तो आप कोशिश कीजिए कि वो पाँच वाले दिन से ही कीजिए, या जब पाँच तारीख पड़ रही हो या फिर ऐसी कोई डेट आ रही हो जिसका जो योग होता है वो पाँच हो, तो आपको जो है उस दिन पर ही इसकी शुरुआत करना चाहिए। अपने कोई भी शुभ कार्य का जो है शुरुआत आप इस दिन पर कर सकते हैं। या फिर पाँच तारीख यदि आपको नहीं मिल रही है तो पाँच और नाइन का अगर कोई संयोग बन रहा हो तो आप उस दिन से अपने कोई भी शुभ कार्य की शुरुआत कीजिए। 2025 में आपको ये बहुत ही शुभ फल प्रदान करेगा। मूलांक पाँच के जो लोग होते हैं, ये बहुत ही तेज बुद्धि के लोग होते हैं। ये अपनी बुद्धि से काफ़ी धन कमाते हैं और मुश्किल समस्याओं को भी चुटकियों में हल कर लेते हैं। मूलांक पाँच वालों पर भी जो है माता लक्ष्मी की विशेष कृपा रहती है। ये काफ़ी तेज तर्रार और बुद्धिमान भी होते हैं। क्योंकि इनका कम्युनिकेशन स्किल बहुत अच्छा होता है तो अगर ये मार्केटिंग फ़ील्ड में जाते हैं तो काफ़ी अच्छा जो है ये कर सकते हैं। मूलांक फाइव के लोगों की जितना तेज उनका दिमाग होता है, जितनी स्पीड से उनके जो है थॉट्स चलते हैं, उतना ही ज़्यादा ये लोग कंफ्यूज भी रहते हैं। तो 2025 का जो साल है वो कन्फ्यूज़न का साल नहीं है, बल्कि फोकस करने का साल है आपके लिए। यदि कहा जाए तो यदि आप मल्टीपल वर्क्स एक समय पे करने का सोच रहे हैं तो प्लीज़ मत कीजिए, आप उनमें से एक में भी सफल नहीं हो पाएँगे। तो इस साल यदि आपको सफलता चाहिए है तो आपको ये कोशिश करना चाहिए कि आप एक ही स्किल पर काम करें, एक बार में एक ही काम करें, तो आपको ज़बरदस्त सफलता इस साल पे देखने को मिलेगी। इस साल आपको हेल्थ प्रॉब्लम भी हो सकती है, पेट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, तो कोशिश कीजिए कि जितना आप शुद्ध खाना खा सकते हैं खाइए, बहुत ज़्यादा मत खाइए, अपनी हेल्थ पे ध्यान दीजिए और जितना हो सके योगा, प्राणायाम या एक्सरसाइज ज़रूर से कीजिए। और प्रतिदिन आपको भगवान गणेश की और माता दुर्गा की आराधना ज़रूर से करना चाहिए 2025 में। तो ये थी मेरी छोटी सी इन्फॉर्मेशन मूलांक नंबर पाँच के व्यक्तियों के बारे में। 2025 उनका किस तरह से जाने वाला है, क्या-क्या उनको सावधानियां रखना चाहिए, क्या-क्या उपाय वो कर सकते हैं, या आपको कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा। तो हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। अभी मैं आप सभी से लेती हूँ विदा। जय जय सिया राम।